है जो लिए अनमस्कार दोस्तों मैं हुँ बिजिंदरखुमार और स्वागत एक बार फिर से बिजिंदरखुमार टूटोरियल में दोस्तों आज का मार जो टौपिक है वह ay transportation in generous दोस्तों यह एक बहुत important टौपिक है और बार-बार परेक्षव में इससे question देखने को मिल जाता है तो इस वीडियो में हम discuss करेंगे railway tracks introduction के बारे में तो दोस्तो railway tracks के basic 5 components होते हैं जिसमें पहला है rail इसको हम rail ही कहते हैं हिंदी में और दूसरा है slipper ठीक है इसको भी हिंदी में slipper ही कहते हैं तीसरा blast इसको हिंदी में गिट्टी कहते हैं और चौथा हमारा जो है rail fastening and fixer ठीक है दोस्तों इसको हिंदी में कहते हैं अस्थायक और बंधक ठीक है और पांच हमारा formation level यानि कि सब्सक्राइब कि अदोस्तों जैसा कि आप इसाइब में देख रहे हैं यह होता है हमारा रेल ठीक है रेल एक तरह का आई सेक्षन होता है जिसमें उपर वाला हिस्सा जो होता है ये वाला हिस्सा हमारा हेड कहलाता है और नीचे वाला हिस्सा जो होता है जो बैठा होता है जमीन पे उसको हम फुट कहते हैं और बीच में जो हिस्सा बचता है उसको हम कहते हैं वेब जैसा कि आई सेक्षन यानि इस्टील में आपने पढ़ा होगा ठीक है दोस्तो ये वाला इस्सा जो है इसको हैड कहते हैं और इसी के ऊपर से हमारी रेल गाड़ी चलती है दोस्तों यह बहुत ज्यादा इस्ट्रेस बिएर करता है क्योंकि यह इस्टील बहुत ही high quality की होती है दोस्तों रेल मुखिता बॉक्स में लिख देजिए मैं उस पर भी विडियो बना दूंगा ठीक है क्योंकि यह बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है तो दोस्तो इस तरह से हमने रेल के बारे में डिस्कस कर लिया दोस्तो अब बात करते हैं स्लीपर की दोस्तो स्लीपर एक ऐसी सरचना है एक ऐसा इस्ट्रक्चर से जो इन दोनों रेलो को मजबूत आधार प्रदान करता है और इन दोनों रेलो पे आ रहा है सभी स्ट्रेस या तो आप यहाँ पर देख पा रहोंगी, यहाँ पर जो यह सरचना है, यह होता है हमारा Slipper, दोस्तो इसके जो लंबाई होती है, वो 26 mm होती है ठीक है? 26 mm होती है, और इसके किनारे पर हाइट अलग होती है, और बीच में हाइट अलग होती है, और जब हम इसको details में समझाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा दोस्तों slipper जो होता है मुखिता तीन तरह का होता है एक RCC slipper होता है यानि कि reinforcement concrete slipper और एक लकड़ी का slipper होता है और तीसरा जो होता है लोहे का slipper होता है या फिर इसपात का होता है तो दोस्तों मुखिता हम जो हमारा concrete slipper होता है इसको हम यूज करते है तो दोस्तों जैसा कि आप इस figure में देख पा रहे होंगे यहां पर यह जो चीज है इसी को हम blast कहते हैं और हिंदी में गिट्टी कहते हैं दोस्तों यह railway tracks के लिए बहुत ही important है दोस्तों यहां पर यह जो rail है और यह slipper है इन rail और slipper को मजबूती परदान करता है और जब इस पर से rail गाड़ी गुजरती है तो उस पर होने वाले company को यह beer करता है ठीक है कौन यह जो हमारा blast है ठीक है गिट्टी कहते हैं और इसको आम भासा में पत्थर भी कहते हैं तो दोस्तों गिट्टी के बहुत सारे work होते हैं बहुत सारे कारे होते हैं जब rail पर से rail गाड़ी गुजरती है तो इस पर जो कमपन उत्पन होता जो frequency उत्पन होती इसको एबजर्व कर लिता है कौन एबजर्व करता है गिट्टी दोस्तों और इस पर जो घास वगएरा उगती है घास उग गई या फिर जाड़े उग गई तो उसको भी यह उगने नहीं देता है और इसका मुख कार यह होता है कि जब बारिस होती है तो इसमें से drainage यान की जो प प्लेट को जोड़ने के लिए यहां पे एक प्लेट का यूज किया गया है और इसी प्लेट को फिस्ट प्लेट कहते हैं और इस फिस्ट प्लेट को जोडने के लिए जो bolt यूज किया जाता है इसको fist bolt कहते है ठीक है और ये एक बंधक के रूप में कारे करता है और जो fixer होता है यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर एक keys है इसको चावी कहते हैं इन्दी में यह जो है sleeper और rail को इनकी rail और sleeper को जोड़े हुए है इसको हम चावी कह जाते हैं तो दोस्तो इस तरस्म ने बंधक और अस्ठायक के बारे में discuss कर लिया दोस्तो आप बात करते हैं कि दो रेल की बीच में गैप क्यों छोड़ा जाता है तो दोस्तों आप जैसा कि सभी लोग जाते हैं कि दुनिया में जो भी तो यह gap को cover कर लेती है ठीक है जिससे हमारा जो रेल है वह बच जाता है ठीक है और जैसे घर ठंडी आती है फिर से इस तरह से बल लगाती है यहनि कि शीकूर जाती है और यहां पर फिर से गयब बरकरार हो जाता है तो इसलिए हम क्या करते हैं इन बातों का ध्यान रखते हैं डिसकस कर लिया और गैप के बारे में डिस्कस कर लिया तो अब बात करते हैं फॉरमेसल लेवल तो यहां पे जो रिल बनाए गया है रेल ट्रैक बनाए गया वह भराओं में बनाए गया है और यहाँ पर जो rail track बनाए गया है वो कटाव में बनाए गया है दोनों है single line के लिए हैं और इनका requirement तब होता है जब हमारा जो GL होता वो नीचे होता है इसलिए हम वहाँ पर भराव करके rail track बनाते हैं ठीक है? और यहाँ पर जो हमारा कटाव है इनकी कटाव की requirement वहाँ पर होती है जहाँ पर पहाड़ी area होता है इनकी उबढखाबड होता है वहाँ पर हम कटाव करते हैं कटाव करके हम जो मिट्टी होती है उसको दूसरी जगह पर transfer कर देते हैं और यहाँ पर हम rail बना लेते हैं ठीक? कि तो दोस्तों जैसा कि आप इस फिगर में देख पा रहे होंगे यहां पर जो स्ट्रक्चर। सा backgrounds पार करते हैं और रेल के उप्रे सीरी को head कहते हैं, beach वाले सीरी को web कहते हैं,और निचली वाले सीरी को food कहते हैं, जैसा कि i-section में बताये गया था है और यहां पर यह होता है लकड़ी का स्लीपर यानि उडल स्लीपर और यहां पर जो रेल है जिस पर बैठी होई है इसको हम चेर कहते हैं ठीक है चेर बोल्ट ही है जो कसा गया है यह अक्सर मैट्रों वगारा में देखा जाता है और दो रेल को जोडने के लिए फिस्ट प्लेट और फिस्ट बो इसको हम रनिंग सर्फेस कहते हैं इसी पर हमारी जो रेल गाड़े उसी पर चलती है तो दोस्तों इस तरह से हमने बेसिक इंट्रोड़क्शन ले लिया रेलवे ट्रैक्स के बारे में दोस्तों अगर आप इन जो कंपोनेंट्स हैं इन पर डीटेल्स वीडियो चाहिए तो क के लिए धन्यवाद जय हिंद